एक जिन्दा इंसान पानी में डूब जाता है लेकिन फिर वही इंसान मरने के बाद पानी में तैरने लगता है इसके पीछे के राज को समझते हैं जो चीजे अंदर से खोखली होती है और उनकी density यानि की घनोत पानी से कम होती है वो पानी के उपर तैरती है जैसे की पत्तिया और समुद्री जहाज लेकिन जिन चीजों की density पानी से ज्यादा होती है वो पानी में डूब जाती है जैसे की पत्थर इंसानों की body की density पानी से ज्यादा होती है इसलिए आप पानी में जाते ही डूबने लग जाते हो जो लोग पानी में डूब जाते हैं उनकी बॉडी पानी में बिल्कुल जमीन तक चली जाती है नीचे जाते ही फेफरों के अंदर पानी भर जाता है और बैक्टिरिया शरीर के शल्स को खाना शुरू क करदीत है इससे बाड़ी डिकम्पोज होने लगते हैं और बादी में मिठेन, अमॉनीय और करवन डाजू कसाइड यासी गैसेस बनने लगते हैं इसके बाद इंसान की फूल जाती है और बाड़ी की डेंसिटी कम हो जाती है जिससे मरा हुआ बंदा भी पानी में टैरने लगता है